हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, मेरी पिछली वीडियो में हमने ए की मात्रा सीखी थी। आज हम सीखने वाले हैं ओ स्वर की मात्रा। चलिए सीखते हैं कि ओ की मात्रा कैसे बनाते हैं और वर्णों में कैसे लगाते हैं। बच्चों, सबसे पहले हम लिखते हैं ओ। ये हमने ओ लिखा और अब देखते हैं कि ओ की मात्रा कैसे बनती है। ओ की मात्रा में सबसे पहले हम एक सीधी लाइन बनाएंगे, उसके बाद हम ऊपर एक मात्रा लगाएंगे। ये हो गई ओ की मात्रा। ओ की मात्रा में एक सीधी लाइन बनाई और उसके बाद इसी के ऊपर हम मात्रा लगाएंगे। अब देखते हैं बच्चों कि वर्ण में हम किस तरह से ओ की मात्रा लगाएंगे। सबसे पहले हम लिखते हैं क। ये हमने क लिखा और इसमें हम ओ की मात्रा लगाते हैं। तो सबसे पहले वर्ण के बाद हम एक सीधी लाइन बनाते हैं। ये सीधी लाइन हमने बनाई और फिर इसी लाइन में जोड़ते हुए हम इस तरह से मात्रा लगाते हैं। ये का में ओ की मात्रा लग गई और इसको हम किस तरह से बोलेंगे? को। अगला वर्ण लिखते हैं ख। ये हमने ख लिखा और इसमें हम ओ की मात्रा लगा रहे हैं। तो एक सीधी लाइन बनाई और इस तरह से हमने इसको जोड़ा। ये हो गया खो। अब देखिए अगला वर्ण ग।
ये हमने ग बनाया। इसमें हम ओ की मात्रा लगाते हैं तो ये तो ग की लाइन हो गई सीधी। एक और लाइन बनाएँगे इस तरह से और इसमें इस तरह से मात्रा लगाएँगे। ये हो गया गो। देखिए बच्चों, ओ की मात्रा में सीधी लाइन और ये ऊपर मात्रा। गो। अब अगला वर्ण लिखते हैं घ। इसमें ओ की मात्रा लगाएँगे, एक सीधी लाइन और इस तरह से मात्रा। और ये क्या हो गया? घो। किस तरह से पढ़ेंगे इसे? को, खो, गो, घो। चलिए बच्चों, अब एग्ज़ाम्पल के लिए कुछ शब्द लिखते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं मोर। मोर में पहले हम लिखेंगे म। म बनाया, मोर। म में किसकी आवाज़ सुनाई दे रही है? ओ की। तो हम ओ की मात्रा लगाएँगे, एक सीधी लाइन बनाएँगे और इस तरह से मात्रा लगाएँगे। मो र, अब वर्ण आया र। इसको जोड़ा और हो गया मोर। म में ओ की आवाज़ सुनाई दे रही है, इसलिए ओ की हमने मात्रा लगाई। र में अ की आवाज़ आ रही है और अ की कोई भी मात्रा नहीं होती है। और इस तरह से ये हो गया मोर। इंग्लिश में इसे कहते हैं पिकॉक। अगला शब्द लिखते हैं तोता। ता बनाएँगे तो ता। ता में ओ की आवाज़ सुनाई दे रही है, इसलिए हम इसमें त में ओ की आवाज़ सुनाई दे रही है, इसलिए हम इसमें ओ की मात्रा लगाएँगे। ता। फिर हम ता बनाएँगे।
ता वर्ण लिखा तो ता। आ की आवाज़ सुनाई दे रही है, इसलिए इसमें आ की मात्रा लगाएँगे। जोड़ देंगे और ये हो गया तो ता। ता में ओ की आवाज़ पहले वाले ता में ओ की आवाज़ सुनाई दे रही है तो दूसरे ता में आ की आवाज़ सुनाई दे रही है ता, इसलिए इसमें आ की मात्रा लगी है। तोता। इंग्लिश में इसे कहते हैं पैरट। अगला शब्द लिखते हैं चोर। च बनाएँगे चोर। च में किसकी आवाज़ सुनाई दे रही है? ओ की। तो हम इसमें ओ की मात्रा लगाएँगे। चो र र बनाएँगे। च में ओ की आवाज़ आ रही है, इसलिए ओ की मात्रा लगी है। चो र। र में ओ की आवाज़ है, इसकी कोई भी मात्रा नहीं है। और इस तरह से ये हो गया चोर। इंग्लिश में इसे कहते हैं थीफ। अब अगला शब्द लिखते हैं रसोई। रसोई। र लिखेंगे र सो स रसोई। स में किसकी आवाज़ सुनाई दे रही है? ओ की, इसलिए इसमें हम ओ की मात्रा लगाएँगे। रसोई। इसको मिलाएँगे और ये हो जाएगा रसोई। र अ की आवाज़ है, कोई मात्रा नहीं। सो ओ की आवाज़ आ रही है, ओ की मात्रा ई। रसोई। इंग्लिश में इसे कहते हैं किचन। अगला शब्द लिखते हैं भोजन। भ बनाएँगे भो, ओ की आवाज़ सुनाई दे रही है, इसलिए किसकी मात्रा लगेगी? ओ की। ये हमने ओ की मात्रा लगाई। भो जन, ज न। न वर्ण लिखेंगे और इसे जोड़ देंगे। ये क्या हुआ? भोजन। भ में ओ की आवाज़ आ रही है, इसलिए ओ की मात्रा लगी है। ज में अ है, इसलिए कोई मात्रा नहीं है। न में अ है, कोई भी मात्रा नहीं है। और इस तरह से ये हो गया भोजन। इंग्लिश में इसे कहते हैं फ़ूड। अगला शब्द लिखते हैं कोमल। का लिखेंगे को। ओ की आवाज़ आ रही है, इसलिए ओ की मात्रा लगेगी। को, म, ल। म, ल। कोमल। क में ओ की आवाज़ सुनाई दे रही है, इसलिए ओ की मात्रा लगी है। को, म, अ की आवाज़ आ रही है, कोई मात्रा नहीं लगी है। ल, अ की आवाज़ आ रही है, इसलिए कोई भी मात्रा नहीं है। और इस तरह से इसको मिलाकर जब हम पढ़ेंगे तो ये होगा कोमल। इंग्लिश में इसे कहते हैं सॉफ्ट। बच्चों, आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि ओ की मात्रा वर्ण के बाद लगाई जाती है और उसमें एक लंबी लाइन खींची जाती है और ऊपर ये मात्रा लगती है। तो बच्चों, आज हमने सीखी ओ की मात्रा और उसके शब्द। अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें kidsfunzee। मेरी नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे औ स्वर की मात्रा। Thank you.